Hey everyone, welcome to Story Bee. Let's imagine कि तुम डेट पे गए हो एंड मस्त सा रोमांटिक सा dinner you are having and date के बीच में ही आपका पार्टनर आपको ये बोले कि अरे तुम नहा के क्यों आई, तुमसे बदबू क्यों नहीं आ रही, तुम्हारी बदबू से मुझे प्यार है। वियर्ड होगा ना, बट इन रियलिटी एक फेमस आदमी था जिसका नाम आप सबने सुना होगा। उसे उसकी गर्लफ्रेंड से उसके बदबू के वजह से प्यार हुआ था। तो वो कौन था, चलिए जानते हैं। उसका नाम था napoleon bonaparte. वो फ्रांस में एक मिलिट्री एंड पॉलिटिकल लीडर था। napoleon 1769 के साल में बॉर्न हुआ था एंड बचपन से ही he had a very sensitive nose. थोड़ा सा भी कुछ फ्रेग्रेंस या स्मेल रहता ना, उसे पता चल जाता। ही लव्ड चीज का सेंट, बार बार चीज लेके उसे सूंघता रहता, पर पेंट का जो सेंट था ना वो उसे बहुत बॉदर करता, उसे नहीं पसंद था। वो इन अ वे ऑब्सेस था how a person smell, और फॉर that matter वो खुद भी कैसे स्मेल करता है उस पर भी वो बहुत ध्यान देता था। इस वजह से अलग अलग परफ्यूम्स वो ट्राई करता रहता। फिर 1795 के साल में वो जोसेफिन से मिला। तब napoleon 26 इयर्स का था एंड जोसेफिन उससे 6 साल बड़ी, यानी कि 32 की थी। जोसेफिन जो थी वो एक्चुअली एक फ्रेंच पॉलिटिकल लीडर की वाइफ थी, पर उसका उसके हस्बैंड के साथ डिवोर्स हो चुका था। डिवोर्स के बाद उसके कई अफेयर्स रहे, वो कई लोगों के मिस्ट्रेस रही, पर उसी दौरान वो napoleon से भी मिली। Napoleon went crazy after meeting her, और you can say after smelling her, क्योंकि एक अजीब सा ऑब्सेशन था napoleon को जोसेफिन के बॉडी ओडर से। napoleon जब घर से दूर रहता किसी काम की वजह से, तब वो अपनी लवर जोसेफिन को बहुत सारे लेटर्स लिखता। जोसेफिन उसे संभाल के रखती। ये सारे लेटर्स में mostly Napoleon and Josephine intimacy की बातें करते हुए दिखाई दिया है। एंड एक बार क्या हुआ कि napoleon किसी बैटल में गया था एंड इस वजह से घर से दूर था, तो napoleon ने एक लेटर लिखा जोसेफिन को जिसमें ही सेड कि मैं कुछ हफ्तों में वापस घर आ रहा हूँ एंड जब तक मैं वापस ना आ जाऊँ नहाना मत, क्योंकि मुझे तुम्हारे बॉडी ओडर का फुल प्लेजर लेना है। इन अ वे इनका एक अलग टाइप का प्यार था जो आंखें, होठ या बॉडी देख के नहीं बल्कि एक दूसरे को सूंघ के हुआ था। एंड मैंने आपको बीच में बताया भी था कि तभी के ज़माने के लोग महीनों तक नहाते नहीं थे, तो शायद तभी बॉडी ओडर को इतना स्मेली ट्रीट नहीं किया जाता होगा जितना आज के टाइम पे हम करते हैं। 1796 में napoleon ने जोसेफिन को शादी के लिए प्रपोज भी किया एंड उसी साल में दे मैरिड ऑल्सो। शादी के कुछ साल बाद फ्रेंच थ्रोन जो था ना वो गया napoleon को। 1804 के साल में napoleon बना emperor of france and उसकी वाइफ जोसेफिन बनी एम्परस। थ्रोन पे बैठने के बाद दोनों के ऊपर प्रेशर पड़ने लगा कि उन्हें बच्चा होना चाहिए। शादी को 8 साल हो गए थे एंड अभी napoleon 35 का था एंड जोसेफिन 41 की। पहली शादी से जोसेफिन को 2 बच्चे हो गए थे, पर napoleon से एक भी नहीं, जिस वजह से इवन दो napoleon बहुत ज़्यादा जोसेफिन से प्यार करता था पर उससे अपनी शादी ख़त्म करनी पड़ी। 1810 के साल में उसने जोसेफिन को छोड़ने का डिसीजन लिया एंड जोसेफिन भी इससे सहमत थी क्योंकि उसे पता था कि उसका पति फ्रेंच थ्रोन पे बैठा है तो वारिस उसे चाहिए होगा। अनलमेंट यानी कि डिवोर्स के बाद napoleon दूसरी प्रिंसेस से मिलने लगा। कई प्रिंसेस से वो मिला, फिर उसने डिसाइड किया कि वो मैरी लुइस से ऑफ ऑस्ट्रिया से शादी कर लेगा, जो तभी सिर्फ 19 इयर्स की थी। मैरी लुइस से शादी होने के बाद napoleon को एक बेटा भी हुआ और ये napoleon का लेजिटिमेट बेटा था। napoleon के और 2 बेटे भी थे जो बिना शादी के उसे हुए थे उसकी मिस्ट्रेस से, इस वजह से वो इलेजिटिमेट थे एंड उन्हें वारिस घोषित नहीं किया जा सकता था।
मैरी के साथ रह रह के napoleon उससे भी प्यार करने लग गया था, क्योंकि मैरी ने अपने कई लेटर्स में ये मेंशन किया कि वो napoleon को पहले पसंद नहीं करती थी, पर अभी पसंद करने लगी है। पर यह भी कहा जाता है कि मैरी के आने के बाद भी napoleon ने जोसेफिन को कभी छोड़ा नहीं। इवन दो जोसेफिन पैलेस में वगैरह नहीं रहती थी, उससे दूर रहती थी, पर छुप के napoleon उससे मिलने जाता। जोसेफिन डिवोर्स के बाद काफ़ी रोई एंड अकेले रहने लगी एंड इवन उसका हेल्थ भी अफेक्ट होने लगा। Then फिर आया साल 1814 का। एक बैटल में napoleon गया था जो वो हार गया था। ये बैटल में एक तरफ फ्रांस की आर्मी थी एंड दूसरी तरफ ब्रिटिश एंड प्रूशियंस। napoleon ये बैटल में हार गया एंड फ्रांस का भी यूरोप में जो दबदबा था ना वो चला गया था। napoleon के हाथ से थ्रोन भी चला गया एंड वो उस बैटल के बाद एम्परर नहीं रहा। उसे एग्जाइल कर दिया गया था। ब्रिटिशर्स ने उसे एक आइलैंड में रखा था एंड वो वहां ही रहता था। दूसरी तरफ लवर जोसेफिन का बुरा हाल हो चुका था, उसे भी बंदी बना लिया गया था। उसने काफी मिन्नतें की कि उसे napoleon से मिलने दिया जाए, चाहे तो उसे भी एग्जाइल में डाल दो पर एटलीस्ट उसे napoleon से मिलने दो। पर 51 इयर्स के एज में निमोनिया के चलते जोसेफिन बिना अपने लवर को मिले इस दुनिया से चली गई। वहाँ एग्जाइल में napoleon का भी हाल कुछ ठीक नहीं था। ब्रिटिशर्स चाह के भी napoleon को मार नहीं सकते थे, उसे हाथ नहीं लगा सकते थे, क्योंकि अगर वो ऐसा करते तो लोग गुस्सा हो जाते एंड एक रेवोल्यूशन आ जाता एंड वो लोग ट्राई करते ब्रिटिश आर्मी को ओवरथ्रो करने का। इसलिए कहा जाता है कि ब्रिटिशर्स ने दूसरा रास्ता आजमाया। स्लोली napoleon को ऐसे सब्सटेंस खाने में डाल के खिलाने लगे जो उसके बॉडी को अंदर से वीक कर रहा था। बट ये प्लान ब्रिटिशर्स पे उल्टा पड़ने वाला था, क्योंकि शायद से napoleon धीरे धीरे पॉइजन से इम्यून होते जा रहा था। अगर आपको नहीं पता तो भारत में भी कई साल पहले एक पर्सन थे जिन्होंने ये नीति अपनाई थी और वो थे चाणक्य। चाणक्य जी ने ये नीति चंद्रगुप्त मौर्य पे आजमाई थी। कहा जाता है कि वो रोज राजा चंद्रगुप्त के खाने में थोड़ा थोड़ा विष मिलाते, सो that अगर कभी किसने विष दे के राजा को मारने का प्रयास भी किया तो वो इम्यून रहे। एंड ये नीति काम भी कर रही थी। राजा चंद्रगुप्त बिकेम इम्यून टू विष। पर एक दिन क्या हुआ कि राजा जब खाना खा रहे थे तब उन्होंने उनकी प्रेग्नेंट वाइफ रानी दुर्धरा को भी ये खाना खिला दिया। विष का असर रानी पे हुआ क्योंकि वो इम्यून नहीं थी, पर तभी चाणक्य वहां जल्दी से आ गए एंड उन्होंने बच्चे को बचाने के लिए रानी के पेट को ओपन किया एंड फिर वूम में से बच्चे को निकाल लिया। पर रानी इस हादसे में बच नहीं पाई। ये एक अनफॉर्चुनेट हादसा था, पर कई ऐसी नीतियां चाणक्य जी की थी जिन्होंने चंद्रगुप्त मौर्य को अनडिफिटेबल किंग बना दिया। उनकी नीतियां कभी आप पढ़ना, it will blow your mind. I would really recommend कि आप चाणक्य नीति ये ऑडियो बुक KUKUFM पे सुने। चाणक्य नीति के बारे में ऑलमोस्ट फोर्थ या थर्ड सेंचुरी बीसीई में लिखा गया था। हिंदी में ये ऑडियो बुक KUKUFM पे अवेलेबल है। KUKUFM इंडिया का एक लीडिंग ऑडियो बुक प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आपको हजार घंटों से भी ज़्यादा का कंटेंट लाइब्रेरी मिल जाएगा। इवन आपको ढेर सारे बायोग्राफीज भी मिल जाएंगे, वो भी आपके मनचाहे भाषाओं में। अभी ऑफर चालू है KUKUFM पे। अगर आप TSB50 ये कोड यूज़ करते हो तो आपको KUKUFM पे 50% ऑफ मिलेगा, यानी कि साल भर की कॉस्ट आधी हो जाती है। KUKUFM की पूरी ऑडियो लाइब्रेरीज आप सिर्फ रुपीज़ वन नाइन्टी नाइन में एक्सेस कर सकते हैं, नहीं तो it is three ninety nine, but ये TSB50 code से आपको फ्लैट 50% ऑफ मिलेगा और ये कोड सिर्फ फर्स्ट 250 यूजर्स के लिए ही वैलिड है।
अभी coming back to Napoleon, ultimately 1821 के साल में 52 इयर्स की एज में napoleon पास्ड अवे। उस समय रीजन बताया गया स्टमक अल्सर, बट कई साल बाद कुछ डॉक्यूमेंट्स वाया ये रिवील हुआ कि आर्सेनिक की वजह से napoleon की मौत हुई, क्योंकि उसे वो दिया जा रहा था। napoleon की जो वाइफ थी मैरी, वो तभी क्योंकि काफ़ी यंग थी तो वो वापस ऑस्ट्रिया चली गई थी। उसने napoleon की जाने के बाद दूसरी शादी कर ली एंड फिर तीसरी शादी भी की। देन 1847 के साल में she also passed away at 56। तो ये थी कहानी napoleon एंड उसके लवर की, जिसके बॉडी ODOR की वजह से napoleon को उससे प्यार हुआ था, पर यह प्यार सच्चा था। आप में से जिसे भी ये लग रहा होगा कि कैसा प्यार है ये कि napoleon ने जोसेफिन को सिर्फ बच्चे की वजह से छोड़ दिया, तो napoleon कभी उसे छोड़ना नहीं चाहता था। शादी के 8 साल तक बच्चा नहीं हो रहा, ये चीज़ ने उसे कभी बॉदर ही नहीं किया, उसे सिर्फ जोसेफिन के साथ रहना था। पर जब वो एम्परर बना तब थ्रोन की जिम्मेदारी एंड प्रेशर की वजह से उसे वारिस चाहिए था एंड इस वजह से अलग होने का डिसीजन उसे लेना पड़ा। ऑल्सो बॉडी ODOR की वजह से प्यार होना, इसके पीछे लॉजिकल रीजन भी है एंड वो है फेरोमोन्स। जो भी स्वेट या अदर सब्सटेंसेस हमारी बॉडी एक्सट्रैक्ट करती है उसे फेरोमोन्स कहा जाता है। आपका ओरिजिनल बॉडी का स्मेल इन अ वे डिसाइड भी कर सकता है कि whether a person in front of you may like you और नॉट लाइक यू। अभी के ज़माने में सब परफ्यूम लगाते हैं तो फेरोमोन्स इतना आता नहीं बीच में, बट हाँ, body odour has relation with intimacy and sensual attractions. इस वजह से कई परफ्यूम कंपनी फेरोमोन्स के अराउंड अपना सेंट बनाने की भी कोशिश कर चुका है। तो यही हुआ था napoleon and josephine के साथ। They were madly in love. So yeah that's it. Do let me know कि आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि कोई पर्टिकुलर स्मेल आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आई हो एंड आपके आसपास वालों को बिल्कुल नहीं। And after this video if you are dating someone, do smell them and give it a try, because compatibility test भी आपका हो जाएगा। और ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर करें और ऐसे और अपडेट्स के लिए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you.